मैं आपको crude oil के ऊपर एनालिसिस करके बताने वाला हूँ। ये वीकली एनालिसिस रहेगा। नेक्स्ट वीक में आपको क्या करके चलना चाहिए, कौन से लेवल इंपॉर्टेंट रहेंगे, कंप्लीट एनालिसिस में इस वीडियो के अंदर टेक्निकल बेस के ऊपर यहाँ पे बताने की कोशिश करूँगा। फर्स्ट टाइम विजिट करें, कोशिश करें चैनल को सब्सक्राइब करने के डेली बेस के ऊपर इंट्राडे लेवल चाहिए तो telegram channel जरूर ज्वाइन करें। एकदम मेरे व्यूवर्स और फ्री लेवल में प्रोवाइड कराता हूँ। मेरे व्यूवर्स एंड सब्सक्राइबर मेरे व्यूवर्स एंड सब्सक्राइबर के लिए कोई भी चार्जेस नहीं है। crude oil के मैं डेली दो से लेकर तीन लेवल आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलती रहेगी। telegram का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसके थ्रू ज्वाइंट हो जाइए। जो ऑलरेडी ज्वाइंट है बिल्कुल वो फ़ायदा उठा रहे। और मैं यहाँ पे ऑप्शन की भी बहुत सारी स्ट्रेटेजी crude oil के ऊपर बनाई है, वो भी आप बिल्कुल वॉच कर सकते हो। और crude oil के ऊपर इंट्राडे स्ट्रेटेजी बनाई, 80 से लेकर 90 एक्यूरेसी परसेंट मिल जाएगा। इवनिंग स्ट्रेटेजी है, बहुत अच्छा एक्यूरेसी है, वो भी वीडियो आप जरूर देख सकते हो। रही बात यहाँ पे टेक्निकल बेस के ऊपर आने वाले वीक में क्या इंपॉर्टेंट लेवल्स रहेंगे, फाइव परसेंट की तगड़ी जंप लास्ट ट्रेडिंग सेशन में देखने को मिला। लास्ट वीक में देखोगे तो डेली डे बाय डे के ऊपर आपको बाइंग देखने को मिल रहा है। जब भी थोड़ी बहुत गिरावट आती है फिर ऊपर जाने की जरूर कोशिश करता है crude oil. तो यहाँ से ट्रेंड लाइन के बेस के ऊपर आपको समझाने की कोशिश करूँगा कि यहाँ से क्या हुआ था पिछली बार। लगभग लगभग देख लीजिए नौ हज़ार छः सौ के आसपास इसने हाई लगाया था, वहाँ से कंटिन्यू यहाँ पे आपको गिरावट देखने को मिली थी। यहाँ से एक ट्रेंड लाइन मैंने ड्रॉ किया और उसके बाद ये यहाँ से भी एक ट्रेंड लाइन मैं ड्रॉ करता हूँ। तो यहाँ से देख सकते हो दो ट्रेंड लाइन मैंने ड्रॉ किया। इस ट्रेंड लाइन के बेस के ऊपर देख लोगे तो यहाँ पे धीरे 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 गिरावट आ रही थी, फिर यहाँ पे थोड़ा सा रिट्रेस किया, फिर गिरावट आ रही थी। और जो यहाँ से जो टॉप लगा था लगभग नौ हज़ार छः सौ के आसपास जो हाईएस्ट रेजिस्टेंस निकल के आ रहा था, उसके बाद एक करेक्शन तो बनता ही है, क्योंकि इसके पहले वाला जो रैली चली है वो देख लीजिए कितने परसेंट की रैली चली। तो जब भी रैली चली है तो कम से कम फिफ्टी परसेंट करेक्शन होना जरूरी है। तो यहाँ से जो रैली चलती थी ऑलमोस्ट यहाँ पे हंड्रेड परसेंट के आसपास यहाँ पे रैली आपको देखने को मिला था, मतलब ऑलमोस्ट यहाँ पे डबल आपको देखने को मिला था। वहाँ से फिर धीरे धीरे गिरावट आई और जो यहाँ से अब भी जो गिरावट आई टॉप से वो कितना परसेंट की गिरावट है, तो ऑलमोस्ट देख लीजिए यहाँ पे चालीस परसेंट के आसपास गिरावट आई है। जितने भी कमोडिटीज़ आप देख सकते हो, गोल्ड देख लीजिए, सिल्वर देख लीजिए, सारे के अंदर आपको गिरावट देखने को मिल रही है। वैसे देख लीजिए तो यूएस मार्केट के अंदर भी आपको गिरावट देखने को मिल रही है, इक्विटी मार्केट में भी गिरावट देखने को मिल रही है। ओनली ये करेंसी मार्केट ऐसा है जहाँ पे आपको ज़बरदस्त बाइंग आपको देखने को मिल रही है। तो आने वाले दिनों में आपको यहाँ पे देखोगे तो अभी अच्छा खासा ब्रेकआउट, ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट आपको नजर आ रहा है। और ट्रेंड लाइन के बेस के ऊपर देखोगे तो यहाँ पे एक हॉरिजॉन्टल रेजिस्टेंस निकल के आ रहा है। तो सात हज़ार सात सौ के ऊपर ये सस्टेन करेगा तभी आपको फ्रेश की एंट्री बना सकते हो। एक मिनट यहाँ पे थोड़ा सा ऊपर ले लेते हैं, ये सात हज़ार सात सौ सत्तर, तो इस लेवल तक जाता है तो एक सेल की पोजीशन बन सकती है। किसी को सेल करना है तो सात हज़ार सात सौ सत्तर के आसपास सेल कर सकता है। ध्यान में रखिए सेल कब करना है, कम से कम एक घंटा इसके नीचे सस्टेन करना चाहिए। सात हज़ार सात सौ सत्तर के नीचे कम से कम सिक्सटी मिनट या दो घंटे का कैंडल कम से कम एक रेड कैंडल बनेगा, कम से कम एक रेड कैंडल बनेगा तो उसके लो के नीचे आपको सेल की पोजीशन बना सकते हो। ऐसे नहीं कि सात हज़ार सात सौ सत्तर टच कर लिया और आपने सेल की पोजीशन बना दिया, ऐसे नहीं करना है।
एक कैंडल बनना चाहिए, जैसे मैं आपको बताना चाहता हूँ, जैसे ये देख लीजिए, ये डेली कैंडल के बेस के ऊपर है, तो कम से कम आप यहाँ पे देख लीजिए, पहले बढ़िया से ग्रीन कैंडल बना, ग्रीन कैंडल के बाद बढ़िया से एक रेड कैंडल बना और रेड कैंडल के बाद बढ़िया से गिरावट मिली। तो सेम आपको यहाँ पे भी आप सेल करना चाहते हो तो यहाँ पे एक रेड कैंडल बढ़िया से बनने दीजिए 7770 से लेके 7800 के रेंज में, और वहाँ पे एक रेड कैंडल बनती है तो उसके लो के नीचे आप सेल की पोजीशन बना सकते हो और टॉप जो लगेगा उसके ऊपर स्टॉप लॉस लगा के सेल के ऊपर कंटिन्यू आप बैठ सकते हो। स्टॉप लॉस आपके लिए 7200 तक रहेंगे। तो ये होल्डिंग बेस है, वीकली एनालिसिस रहेगा, आने वाले वीक में ये इंपॉर्टेंट रहेंगे, किसी को फ्रेश सेल करना है उसके लिए। जो ऑलरेडी सेल पे बैठे उनको क्या करके चलना चाहिए, इस लेवल पे कोई भी पोजीशन ऐड मत करना, ऐड करना ही है तो कम से कम 60 मिनट या 2 आवर्स डे कैंडल्स कम से कम इस लेवल के आसपास सस्टेन करता है 7800 के रेंज में, तो एक पोजीशन आप जरूर ऐड कर सकते हो। लेकिन ध्यान में रखिए अभी ब्रेकआउट है तो डीप में बाय करने से ज़्यादा फायदा है, क्योंकि क्या होता है जब भी मार्केट का ट्रेंड चेंज होता है तो क्या होता है, थोड़ा सा नीचे गिरेगा फिर ऊपर जाएगा, थोड़ा सा नीचे गिरा फिर ऊपर जाएगा। इसके पहले वाला ट्रेंड देख लीजिए, इधर क्या था, डाउन ट्रेंड था, तो डाउन ट्रेंड में क्या था, थोड़ा सा ऊपर जाता था ज़्यादा गिरता था, थोड़ा सा ऊपर जाता था ज़्यादा गिरता था, थोड़ा सा ऊपर जाता था फिर ज़्यादा गिरता था। लेकिन अभी ट्रेंड चेंज हो जाएगा, 7800 का जैसे रेंज क्रॉस करेगा तो ट्रेंड चेंज होगा। अभी ट्रेंड तो यहाँ से चेंज हो गया था, हो सके यहाँ से किसी ने बाई किया होगा 7200 के रेंज में, पिछले वाले वीडियो में बताया था कि 7200 के रेंज के ऊपर जाता है तो आपको बाई की पोजीशन बनाना है। तो अभी 7800 के आसपास पहुँच रहा है तो हो सके आपको यहाँ पे प्रॉफिट बुक करके निकल सकते हो। लेकिन किसी को फ्रेश बाई एंट्री करना है वो कहाँ पे कर सकते हैं, तो वेट करिए, 100-200 पॉइंट की गिरावट आती है या 300 पॉइंट की गिरावट आती है तो आप बाई की पोजीशन आप बना सकते हो। इस लेवल के आसपास आने दीजिए, क्योंकि इसका प्रीवियस सपोर्ट है 7100 रुपये का, 7100 के आसपास बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है डेली कैंडल के बेस के ऊपर, क्योंकि वीकली एनालिसिस है, मैं ना कि डेली एनालिसिस कर रहा हूँ। तो सेवन वन डबल जीरो को रेंज में आपको दोबारा मिलता है तो आप बाई की पोजीशन बना सकते हो, किसी को फ्रेश बाई करना है। और जो ऑलरेडी बाय पे है बिल्कुल यहाँ पे ट्रेल स्टॉप लॉस के साथ ट्रेल ले सकते हो, 7600 का ट्रेल स्टॉप लॉस रहेगा या 7500 का ट्रेल स्टॉप लॉस रहेगा। तो 7500 के ट्रेल स्टॉप लॉस के साथ आप यहाँ पे सात हज़ार आठ आठ सौ के टारगेट के साथ होल्ड कर लीजिए। ट्रेल स्टॉप लॉस 7500 रहेगा, क्योंकि यहाँ से अभी 7000 मतलब जो मैंने ट्रेल स्टॉप लॉस दिया वहाँ से 100 पॉइंट ऊपर है, तो 100 पॉइंट गिरता है तब अपनी पोजीशन एग्जिट करना है, अदरवाइज होल्ड करिए, ऊपर की तरफ टारगेट 7800 तक देखने को मिलेंगे। तो ये crude oil का लेवल रहेगा। अभी यहाँ पर एक रेजिस्टेंस जोन है, हो सके इस रेजिस्टेंस जोन के पास एक गिरावट आपको देखने को मिल सकती है, लेकिन कब गिरावट मिलेगी, कम से कम 60 मिनट या 2 आवर्स की कैंडल, वहाँ पे एक रेड कैंडल बनता है और रेड कैंडल बनने के बाद उसका लो ब्रेक करता है तो उसके हाई के ऊपर आप स्टॉप लॉस लगा के सेल की पोजीशन बना सकते हो। अभी ऑप्शन की बात करते हैं, ऑप्शन के क्या लेवल इंपॉर्टेंट रहेंगे, तो यहाँ पे देख लीजिए 8500 का जो ऑप्शन है ऊपर का, 8500 का ऊपर का जो ऑप्शन है उसको आप कॉल राइटिंग कर सकते हो। कॉल ऑप्शन की बात कर रहा हूँ मैं, कॉल राइटिंग आप कर सकते हो। मतलब आने वाले वीक में आपको 8500 के ऊपर मार्केट नहीं जाएगा। और रही बात 7000 का पुट, वो आप पुट राइटिंग कर सकते हो। तो ये पुट राइटिंग और कॉल राइटिंग के लिए लेवल रहेंगे। आने वाले वीक में आप crude oil के ऊपर 7000 का पुट और 8500 का कॉल दोनों को आप राइटिंग कर सकते हो, मतलब सेल करके प्रॉफिट गेन कर सकते हो। प्रीमियम आपको मिलेगा उसका जीरो होगा तो टारगेट हिट हो जाएगा। ओके, तो यहाँ से अभी ट्रेंड चेंज हो गया crude oil के ऊपर, तो यहाँ पे आप समझ सकते हो क्या करके चलना चाहिए। लेवल याद रखिए, आप यहाँ पे सेंटीमेंट के न्यूज़ बेस के ऊपर ट्रेड मत करिए। crude oil हमेशा देख लीजिए, हर डेली कोई ना कोई आपको crude oil के ऊपर आपको न्यूज मिलेगा। न्यूज बेस के ऊपर आप होल्डिंग करते हो तो आप कभी भी फंस सकते हो, बहुत बड़ा लॉस हो सकता है। न्यूज हमेशा लेट आती है और ट्रैप करने का कोशिश करती है। टेक्निकल को फॉलो करोगे तो कभी लॉस नहीं होगा। और रही बात, मैं crude oil के ऊपर डेली बेस के ऊपर इंट्राडे लेवल प्रोवाइड कराता हूँ, अपडेट करता रहता हूँ कि आपको ट्रू क्रूड का लेवल कैसे दिख रहा है, आने वाले दिनों में कैसे जाएगा, अप ट्रेंड जाएगा, डाउन ट्रेंड जाएगा। कंप्लीट मैं एनालिसिस crude oil के ऊपर डेली बेस के ऊपर टेलीग्राम के ऊपर मैं भेजता रहता हूँ और इंट्राडे लेवल भी प्रोवाइड कराता हूँ। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, बिल्कुल आप ज्वाइन हो सकते हो, कोई भी चार्जेस नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट आप वहाँ पे एंजॉय कर सकते हो। मिलते हैं नए वीडियो नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।